हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आप लोगों के लिए Anjum Sir की क्लास से पहले मैं एक सेकंड आप लोगों का थोड़ा सा टाइम लूँगा। आपको बता दूं कि आज है फर्स्ट अक्टूबर और आज ही आप लोगों के लिए हम लोगों ने डिसाइड किया था कि आप लोग देंगे फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का मॉक टेस्ट सिक्स एक अक्टूबर के दिन। तो आज आप लोगों को एनालिसिस वीडियो मिल जाएगा ठीक रात के दस बजे, लाइव क्लास होगी, टेस्ट ऑलीबोर्ड की ऐप पे होगा। तो आप यहाँ पे आपको एक चीज़ बता दूँ, मैक्सिमम लोगों ने टेस्ट ले लिए हैं, लेकिन जिन लोगों ने नहीं लिए तो आपको एक और अपडेट यहाँ पे देना था। आप लोग अभी भी ये जितने भी JKSSB और JKPSC के कोर्सेज हैं वो थर्टी परसेंट ऑफ पे ले सकते हैं ऑलीबोर्ड की ऐप पे जाके। वहाँ पे आप लोग ये कोड यूज़ कर लीजिएगा फेस्ट, क्योंकि नवरात्रि का स्पेशल ऑफर आया है, तो ये सिर्फ तीन दिन के लिए अवेलेबल होगा आप लोगों के लिए। तो आप लोग फेस्ट यूज़ कर लीजिएगा और अगर आप लोगों ने टेस्ट नहीं दिया पहले के कोई भी, तो आपको सारे टेस्ट मिल जाएंगे। इसी के साथ साथ जितने भी एग्जाम JKSSB या JKPSC conduct करवा रहा है, फिर वो फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट हो, जूनियर असिस्टेंट, JSA, पटवारी, असिस्टेंट रजिस्ट्रार या JE, सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और अभी अगर आप लोग लेते हैं तो आपको थर्टी परसेंट डिस्काउंट पे ये मिल जाएंगे। और ऑल the best सबको। ये लेक्चर इसीलिए है ताकि आप लोगों की जो रिदम है प्रिपरेशन की वो ना टूटे, इसीलिए लेक्चर्स हम लोग अपलोड करते रहेंगे। इस वीक का जो प्लान है उसको आप पूरे सही तरीके से फॉलो करो। तो आज आपका जो फर्स्ट अक्टूबर को होगा फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का, जूनियर असिस्टेंट का टेस्ट हम बाद में लेंगे। ग्रेजुएट लेवल जो ऐसे ही फाइनेंस का टेस्ट है वो थर्ड अक्टूबर को होगा, जेएसए का फोर्थ अक्टूबर, पटवारी का फिफ्थ और असिस्टेंट रजिस्ट्रार का होगा सिक्स्थ अक्टूबर को। सेवन्थ अक्टूबर को हम लोग लेके आएंगे नेक्स्ट टेन डे स्ट्रेटेजी, जिसमें हम लोग बात करेंगे कि सेवन टू सेवनटीन तक हम लोग किस तरीके से प्रिपेयर करेंगे, आप लोगों को किस तरीके से चीज़ों को फॉलो करना है। और ये बहुत ही क्रूशियल एस होता है, TRIPLE S का सेकेंड एस, यानी कि स्ट्रेटेजी, जिस पे हम सब काम करते हैं। और आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो थर्ड एस TRIPLE S का देखेंगे, जिसे सक्सेस हम लोग कहते हैं। तो ऑल the best. अब आप लोग आराम से लेक्चर देखें और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर ज़रूर लिख के बताएंगे कितना आप लोगों का सही हुआ है। Bye, take care, all the best.
Hello and welcome to TRIPLE S classes. उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज का जो हमारा एमसीक्यू सेशन होगा वो होगा इंटरनेट टेक्नोलॉजी पे। इंटरनेट के बारे में हमने पढ़ा कहाँ से इंटरनेट के बीज बोए गए, जहाँ से अर्पानेट से इसको स्टार्ट किया गया था, फिर दो यूनिवर्सिटीज़ को कनेक्ट किया गया, फिर पांच यूनिवर्सिटीज़ को। उसके बाद आज आप जिस लेवल पे देख रहे हैं इंटरनेट को, ग्लोबल कनेक्टिविटी जो पॉसिबल हो रही है अभी इंटरनेट के द्वारा, इस स्टेज पे पहुंच गया आपका इंटरनेट। इंटरनेट के बारे में ही आज हम कुछ एमसीक्यूज ट्राई करेंगे, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एसएसबी के द्वारा। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन जो हमने एमसीक्यू आपके लिए तैयार किए हैं। Question number one is every computer on internet is connected by unique identity called. Option A is port number, option B is PC address, option C is IP address, option D is MAC address. Computer को इंटरनेट के साथ कनेक्ट करने के लिए एक यूनिक आइडेंटिटी दी जाती है, उसको हम क्या कहते हैं? आप लोगों को बिल्कुल पता होगा इसका। ये क्वेश्चन एसएसबी के द्वारा कुछ दिनों पहले इस तरह पूछा गया है। There is a unique identity identity which is used to connect a computer to internet which is divided into four parts. क्योंकि हमारे पास जो आईपी एड्रेस है यही हमारे पास चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। मैंने आपको बताया है कि इसको थर्टी टू बिट्स में जो है 32 बिट्स का एड्रेस होता है आईपी एड्रेस, और इसको चार हिस्सों में तकसीम किया जाता है। Each part is consisting of four bits, ठीक है। ये कुछ एड्रेसिंग के लिए यूज़ किया जाता है और कुछ जो बिट्स हैं वो फिर बाकी चीज़ों के लिए, होस्ट वगैरह के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। आपको उतना डीप नहीं जाना है, बस आपने इतना याद रखना है कि हमारे पास एक यूनिक आइडेंटिटी रहती है जिससे हम आईपी एड्रेस कहते हैं। 32 बिट्स का होता है और चार पार्ट्स में इसको डिवाइड किया जाता है। ईच पार्ट कंसिस्ट्स ऑफ, ठीक है, एट बिट्स। तो 32 बिट्स का रहता है हमारे पास ये एड्रेस, इस एड्रेस को हम आईपी एड्रेस कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है हमारे पास, आई कैन के बारे में हमने पढ़ा था। तो आई कैन मैंने आपको बताया था एक इंटरनेट की एक अथॉरिटी रहती है। ICANN which assign IP address stands for. ICANN जो इंटरनेट जो आईपी एड्रेस असाइन करता है, ये एक बॉडी है, तो इसका फुल फॉर्म आपने बताना है। Option A is international cooperation for assign names and numbers, option B is internet committee for applied names and numbers, option C is international cooperation for applied names and numbers, option D is internet cooperation for assigned names and numbers. <clears throat> चार ऑप्शन आपके सामने हैं, बिल्कुल आप लोगों को पता होगा आई कैन का फुल फॉर्म क्या है। मैंने आप आई कैन के बारे में बहुत सारी चीज़ें और भी बताया था कि इसके हेडक्वार्टर्स कौन है, कौन है इसके फाउंडर और किस कौन है आज इसके सीईओ, ये भी मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था। देखिए आई कैन के जो हेडक्वार्टर्स है वो है न्यू जर्सी में, ठीक है, सॉरी लॉस एंजलिस में मैंने बताया था, लॉस एंजलिस में इसके जो है हेडक्वार्टर्स है। तो इसका फुल फॉर्म जो है वो है, आपने सेलेक्ट किया होगा option D is correct answer, internet cooperation for assigned names and numbers. Question number three है हमारे पास, who is the founder of ICANN. ICANN में हमने इसका भी जिक्र किया था। आई कैन का जो फाउंडर मेंबर है, फाउंडर है रादर, वो कौन है इनमें से? Option A is Goran Marby, option B is John Postel, option C is Bob Thompson, option D is none of the above. कौन है आई कैन के फाउंडर? ठीक है, तो वो है हमारे पास, select the option, option B is the correct answer. John Postel ने इसकी बुनियाद डाली थी आई कैन की, और इसके जो प्रेजेंट सीईओ वो है गोरन मार्बे। इसके हेडक्वार्टर्स जो मैंने आपको बताया था लॉस एंजलिस में इसके हेडक्वार्टर्स है, और यही असाइन करते हैं आईपी एड्रेसेस। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास। ये क्वेश्चन भी एसएसबी के द्वारा दो तीन बार पूछा गया है, पिछले पेपर्स में मैंने ये क्वेश्चन देखा था। The computer jargon W W W W stands for. हमारे पास एक Computer जार्गन है डब्ल्यू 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 डब्ल्यू, इसका फुल फॉर्म क्या है? Option A is world wide web worm, option B is world wide wild life web, option C is world wide women's web, option D is world wide women's week. ठीक है, तो एक Computer जार्गन है, इसका फुल फॉर्म हमें बताना है।
बहुत सारे बच्चे कभी कभी इसमें ये भी गलती करते हैं, अगर वहाँ पे वर्ल्ड वाइड वेब दिया गया है तो वो उस पर टिक करते हैं। बहुत सारे बच्चों को ये गलती पिछली बार भी हुई थी, लेकिन इसको याद रखें आप, ये चार बार डब्ल्यू डब्ल्यू लिखा है तो इसका फुल फॉर्म है world wide web worm. Option A is the correct answer, I am sure आप लोगों को ये पता होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास है protocol which assigns IP addresses to the clients connected to the inter connected in the internet is. हमारे पास एक बॉडी रहती है जो आईपी एड्रेस देती है, लेकिन हमारे पास एक प्रोटोकॉल रहता है, उस प्रोटोकॉल के द्वारा ही आईपी एड्रेस दी जाती है, यूनिक आईपी एड्रेस जनरेट की जाती है। उस प्रोटोकॉल को हम क्या कहते हैं? Option A is DHCP, dynamic host configuration protocol, option B is IP address, internet protocol address, option C is HTML, option D is DNS. ठीक है, तो आपने बताना है वो कौन सा प्रोटोकॉल है जो आईपी एड्रेसेस क्लाइंट्स को असाइन करता है जब वो इंटरनेट के साथ कनेक्ट होते हैं। ये गवर्निंग बॉडी नहीं है, अगर गवर्निंग बॉडी की बात चली होती तो मैं आपको I can बता देता, लेकिन आपसे पूछा जाता है प्रोटोकॉल कौन सा है, तो वो प्रोटोकॉल है हमारे पास DHCP, dynamic host configuration protocol. इसको याद रखें आप, डायनेमिक हो सकता है फुल फॉर्म भी पूछा जाए, डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। ठीक है, डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल जो है ये है हमारे पास एक ऐसा आईपी एड्रेस जो जो हमें असाइन करता है IP addresses when we connected to internet. और एक चीज़ आप यहाँ पे याद रखें, यहाँ साथ साथ डीएनएस जो हमारे पास एक सर्वर सर्वर रहता है, डोमेन नेम सर्वर, ये क्या करता है, आपकी जो वेबसाइट होती है, ठीक है, वेब लिंक जो होती है आपके पास, ये वेबसाइट को कन्वर्ट करता है आईपी एड्रेस में, या आईपी एड्रेस को कन्वर्ट करता है वेबसाइट में। ठीक है, तो आईपी ये वेबसाइट को कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास एक सर्वर है जो इसको आईपी एड्रेस में कन्वर्ट करता है ताकि ये Computer रीडेबल बने, उससे हम कहते हैं डोमेन नेम सर्वर। याद रखें, असाइन कौन करता है, डीएचसीपी, लेकिन कन्वर्ट कौन करता है यहाँ वेबसाइट से, जो आपकी वेब लिंक होती है, वेबसाइट होती है, उसको कन्वर्ट कर किस में करता है, आईपी एड्रेस में। वो कौन करता है, वो एक सर्वर करता है जिसे हम डोमेन नेम सर्वर कहते हैं। इस चीज़ को आप यहाँ पे याद रखें। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास, programs that are automatically loaded and operated as a part of browser are known as. हमारे पास ब्राउजर में कुछ चीज़ें ऑटोमेटिकली लोड हो जाती है, ठीक है, वो उसी ब्राउजर के लिए बनी होती हैं, उसे हम क्या कहते हैं? Option A is plugins, option B is utilities, option C is widgets, option D is none of the above. तो ऐसे प्रोग्राम्स जो ऑटोमेटिकली लोड होते हैं आपके ब्राउजर के साथ ही, जो ही आप ब्राउजर को ओपन करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? ठीक है, plugins, utilities, widgets, none of the above. ठीक है, नन ऑफ द अबव। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो है, आपने सेलेक्ट किया होगा, I am sure about it, plugins. Plugins जैसे हमारे पास आपके ब्राउजर में फ्लैश प्लेयर रहते हैं, जो ही आप वीडियोस अगर प्ले करना चाहेंगे तो उसमें एक फ्लैश प्लेयर रहता है, उसके द्वारा आपके वीडियोस जो है प्ले होते हैं। ये कुछ सॉफ्टवेयर्स हैं, कुछ प्रोग्राम्स हैं जो बनाए गए हो, हुए होते हैं कुछ जो है ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा, और फिर आप उसको अपने ब्राउज़र में जो है इसको ऐड कर सकते हैं, उसके बाद ये आपके ब्राउज़र के साथ ही ओपन हो जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारे पास, SOAP is a messaging protocol specification for exchanging structural information in web service. Web service में अगर हमने स्ट्रक्चरल इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह जो है भेजनी है, उसके लिए हमारे पास एक प्रोटोकॉल है सोप। ठीक है, what does it stand for, इसका फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, इसका एक्रोनाइम क्या है, सोप का एक्रोनाइम क्या है। ये एक मैसेजिंग प्रोटोकॉल है। मैंने इसीलिए इसका, इस क्वेश्चन को इस तरह से फ्रेम किया ताकि आप लोगों को ये भी पता चले, क्योंकि प्रोटोकॉल्स हमने कुछ पढ़े हैं लेकिन बहुत सारे मैंने क्वेश्चंस ऐसे भी देखे जहां प्रोटोकॉल्स के नाम पूछे जाते हैं, उनके फुल फॉर्म्स पूछे जाते हैं। ज़्यादा डीप आपको उसके बारे में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ये चीज़ है कि मैंने वो सभी कोशिश करूंगा मैं वो सभी प्रोटोकॉल्स को इंक्लूड करूं। तो हमारे पास एक प्रोटोकॉल है सोप। ये सोप जो है मैसेजिंग प्रोटोकॉल है। प्रोटोकॉल जब हम मैसेजेस करते हैं, स्पेशल मैसेजेस एक दूसरे को, तो उसके लिए हमें एक प्रोटोकॉल की ज़रूरत पड़ती है। उस प्रोटोकॉल का फुल फॉर्म हमने बताना है, सोप का फुल फॉर्म। ये वो धोने वाला सोप नहीं है, ठीक है। तो इसका full form option A is simple object advanced protocol, option B is standard object access protocol, option C is simple object access protocol, option D is standard object advanced protocol. ठीक है, तो इनमें से आपने बताना है कि राइट ऑप्शन इसका कौन है। तो इसका राइट ऑप्शन जो है अभी तक आपने सेलेक्ट किया होगा। मैं आपको बता दूं सोप का फुल फॉर्म है सिंपल ऑब्जेक्ट एक्सेस प्रोटोकॉल। अगर हमने स्ट्रक्चर्ड इंफॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह भेजनी है तो उसे हम किस प्रोटोकॉल के थ्रू भेजते हैं? सोप प्रोटोकॉल के थ्रू। याद रखें अगर हम ईमेल में भेजते हैं तो उससे हम, उसके लिए हमारे हमारे पास कौन सा प्रोटोकॉल है? S M T P, simple mail transfer protocol. ठीक है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास अगर नॉर्मल कोई स्ट्रक्चर्ड टेक्स्ट भेजना है एक जगह से दूसरी जगह, उसके लिए हमें सोप की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एट पे चले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास website which is used to search another website या other website by typing a keyword. वो वेबसाइट जिसमें जाके हम बाकी वेबसाइट्स को सर्च करते हैं, उस वेबसाइट को हम क्या कहते हैं? Option A is social network, option B is crawler, option C is search engine, option D is router. वो वेबसाइट जिसमें जाके हम बाकी वेबसाइट्स को सर्च करते हैं उससे हम क्या कहते हैं? जो ही आपने कुछ चीज़ें सर्च करनी होते हैं, आप पहले गूगल ओपन करते हैं, गूगल डॉट कॉम। ठीक है, गूगल ओपन करने के बाद ही आप गूगल में कोई चीज़ सर्च करते हैं। तो गूगल आपके लिए क्या बना? गूगल आपके लिए बना select the option search engine, option C is the correct answer. तो गूगल या हो, बिंग हो, ठीक है, या याहू, ये हमारे पास है सर्च इंजन जहाँ पे जाके हम दूसरे वेबसाइट्स को सर्च करते हैं। ऐसे वेबसाइट्स को हम कहते हैं सर्च इंजन्स। बहुत सारे कंट्रीज़ के अलग अलग वेब जो है सर्च इंजन्स हैं। चाइना के कुछ अपने ही सर्च इंजन हैं, वो अपना ही कुछ और चला रहा है। <clears throat> लेकिन ज़्यादातर जो फेमस आपका सर्च इंजन है वो है बिंग है, गूगल है। ये आपके पास जो है सर्च इंजन है जहाँ पे जाके हम वेबसाइट, किसी और वेबसाइट को सर्च करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे पास इसी के related, web crawler is no also known as. Web crawler क्या होता है? वेब क्रॉलर होता है जो ही आप सर्च इंजन में जाते हैं, आपके पास कुछ पब्लिक वेबसाइट्स होते हैं या पब्लिक वेब पेजेस होते हैं जो आपको आप आपको मिल जाते हैं जो ही आप हिट करते हैं कोई भी चीज़, ठीक है, कोई भी कीवर्ड्स हिट करते हैं तो आपको वो लिंक्स मिल जाते हैं, वो वेब पेजेस मिल जाते हैं। उसके लिए हमारे पास एक जो रहता है, एक टूल रहता है, एक प्रोग्राम रहता है जिसे हम वेब क्रॉलर कहते हैं। क्या कहते हैं हम? वेब क्रॉलर। ये एक टूल रहता है, या इसको आप रोबोट भी कह सकते हैं, इसको बॉट भी कह सकते हैं। तो ये एक रोबोट या बॉट है जो एक प्रोग्राम का की सूरत में होता है जो हमारे वेब लिंक्स को अवेलेबल बनाते हैं इंटरनेट पे। जो ही आप कोई कीवर्ड हिट करते हैं तो वहाँ पे बहुत सारी लिंक्स आ जाती हैं ना, तो वो लिंक्स जो आते हैं, वो वेबसाइट्स जो आती हैं, वो अलग अलग वेब पेज जो आते हैं, उसको डिस्कवर करने के लिए, उसको आप तक अवेलेबल करने के लिए एक क्रॉलर की ज़रूरत पड़ती है जिसे हम वेब क्रॉलर कहते हैं। समझ आई ये बात? ये कहाँ पर रहता है? ये आपके गूगल सर्च इंजन में ही रहता है, ठीक है, ये चीज़ क्लियर हुई। तो सर्च इंजन में हमारे पास एक बॉट रहता है, एक प्रोग्राम रहता है जो डिस्कवर करता है आपके वेब लिंक्स को या वेब पेजेस को, आपके लिए अवेलेबल रखता है, ठीक है। तो आपसे कहा जाता है इसको दूस, इसका दूसरा नाम क्या है? Option A is link directory, option B is search optimizer, option C is web spider, option D is web manager. Link directory, search optimizer, web spider, web manager. Crawler मैंने आपको समझाया, हमारे सर्च इंजन में रहता है एक टूल, एक प्रोग्राम जो आपके, जो हमारे इंटरनेट पे वेब पेजेस रहते हैं, वर्ल्ड वाइड वेब में जो वेब पेजेस रहते हैं, उनको डिस्कवर करने के लिए, उनको आप तक पहुंचाने के लिए उसमें एक टूल रहता है सर्च इंजन में जो आप तक ये पहुंचाता है ये सभी वेब लिंक्स। उन, उसको हम, उस टूल को हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं वेब क्रॉलर। उसका दूसरा नाम क्या है, यहाँ पूछा गया है ये। तो उसका दूसरा नाम जो है, अगर आप लोगों को पता नहीं है ये याद रखें, उसका दूसरा नाम है हमारे पास वेब स्पाइडर। कभी कभी इसको वेब स्पाइडर भी कहते हैं, कभी कभी इसको इंटरनेट बॉट भी कहते हैं। इंटरनेट बॉट याद रखें ये चीज़, इंटरनेट बॉट भी कहते हैं, कभी कभी इसको हम कहते हैं वेब बॉट भी कहते हैं, हम इसको वेब बॉट भी कहते हैं इसको, कभी कभी इंटरनेट बॉट भी कहते हैं, कभी कभी इसको वेब, वेब स्पाइडर भी कहते हैं। ये चीज़ें, ये सभी नाम आप याद रखें। वेब क्रॉलर को कभी कभी वेब स्पाइडर भी कहते हैं, इंटरनेट बॉट भी कहते हैं या वेब बॉट भी कहते हैं। ये एक रोबोट की सूरत में रहता है, ये एक बॉट की सूरत में एक प्रोग्राम रहता है जो अवेलेबल करता है आपके लिए वेब पेज, ठीक है। चलिए इस चीज़ को याद रखें। क्वेश्चन नंबर टेन पे चले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारे पास governing body which is responsible for the evolution of internet. हमारे पास जो गवर्निंग बॉडी एक रहती है जो इंटरनेट में इवोल्यूशन लाने के लिए, इसमें कुछ चेंजेस लाने के लिए, ठीक है, फोर जी से फाइव जी, फाइव जी से सिक्स जी, ठीक है। तो ये इवोल्यूशन लाने के लिए, कुछ नया चेंज करने के लिए हमारे पास कुछ एक जो रहता है, एक, एक बॉडी रहती है, एक इनोवेटिव बॉडी रहती है, उसे हम क्या कहते हैं? Option A is internet engineering task force, option B is internet societies, option C is internet architecture board, option D is internet evolutionary board.
तो उस बॉडी को हम क्या कहते हैं जो इवोल्यूशन लाता है इंटरनेट में, जो इंटरनेट में कोई चेंज, ठीक है, कोई इनोवेटिव चेंज लाने के लिए हमारे पास एक बॉडी रहती है, गवर्निंग बॉडी रहती है, उसे हम क्या कहते हैं। मैंने आपको बताया है इंटरनेट गवर्निंग बॉडीज़ के बारे में, ठीक है, कौन कौन से हमारे पास गवर्निंग बॉडीज़ रहती हैं इंटरनेट के लिए, वो सभी चीज़ों का हमने जिक्र किया था। तो इसका करेक्ट आंसर अगर आपको पता होगा, होना भी चाहिए, नोट्स में आप देखें, अपने नोट्स में चेक करें, वहाँ पे मैंने बताया था। तो इंटरनेट इंजीनियरिंग टास्क फोर्स के लिए बनाया गया है, जहाँ पे नेटवर्क इंजीनियर्स रहते हैं, बाकी इंजीनियर्स रहते हैं, जो इनोवेटिव इंजीनियर्स रहते हैं, जो कुछ इनोवेशन लाते हैं इस इंटरनेट टेक्नोलॉजी में, उससे हम, उन्हें हम कहते हैं इंटरनेट इंजीनियरिंग टास्क फोर्स, वो ही इवोल्यूशन लाते हैं इंटरनेट में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन पे चले जाते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारे पास, world's first ISP is considered to be. World का पहला आईएसपी कौन सा है? Option A is Telenet, option B is VSNL, option C is Verizon, option D is none of the above. पहला आईएसपी कौन सा था दुनिया में, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कौन सा था दुनिया में पहला? तो वो है, आपको याद होगा, that is telephonic network, it is Telenet. Option A is the correct answer. अगर आपसे पूछा जाए which was the first world India's ISP, तो इंडिया का सबसे पहला इंटरनेट है वीएसएनएल, विदेश संचार निगम लिमिटेड, ठीक है। तो this was the first in India, this was the first in the world, ठीक है, पहला आईएसपी दुनिया का और पहला आईएसपी हमारे इंडिया का। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चले जाते हैं। Who is considered as the father of internet? Father of internet किन को माना जाता है? Option A is Alan Turing, option B is Vint Cerf, option C is McAfee, option D is none of the above. बिल्कुल आसान से ऑप्शन है, आप अच्छी तरह से इसको देख सकते हैं, आपको पता है कौन है फादर ऑफ इंटरनेट, मुझे ज़्यादा इसमें जो है बातें करने की ज़रूरत नहीं है। विंट सर्फ और बॉब कोहन को माना जाता है फादर ऑफ इंटरनेट, क्योंकि इन्होंने एक प्रोटोकॉल दिया था जिसका बारे में मैंने आपको बताया था, टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल जो हमारे पास है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल जो है, ये सूट हमारे पास इन लोगों ने दिया था, विंट सर्फ और बॉब कोहन ने, इसलिए इनको कहते हैं father of internet. Question number thirteen है हमारे पास, अगर बॉब कोहन भी होता तो दोनों हमारे पास माने जाते हैं father of internet. Question number thirteen है हमारे पास, the user can get files from another computer via internet by using, ठीक है, तो यूज़र एक कंप्यूटर से दूसरी कंप्यूटर तक फाइल जो है भेज सकता है या एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फाइल हासिल कर सकता है, उसके लिए हमें कौन से प्रोटोकॉल की ज़रूरत पड़ती है? फाइल्स की बात चल रही है। ऑप्शन ए इस सो मैसेजिंग में हमने देखा कि सोप इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर फाइल्स होगा तो कौन सा प्रोटोकॉल इस्तेमाल होगा? Option A is H T T P, option B is Telnet, option C is U T P, option D is F T P, ठीक है। तो कौन सा है वो प्रोटोकॉल अगर हम फाइल्स ट्रांसफ़र करेंगे एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक, उसके लिए हमें कौन से प्रोटोकॉल की ज़रूरत पड़ती है? तो बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, आपको पता होगा, एफटीपी हमारे पास एक प्रोटोकॉल है, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ये फाइल्स को ट्रांसफ़र करने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 14 हमारे पास, इंटरनेट इज, इंटरनेट हमारे पास क्या है? Option A is dynamic system, option B is complex system, option C is decentralised system, option D is all of the above. क्या ये डायनेमिक सिस्टम है, कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम है, ऑल ऑफ द अबव? क्या ये सभी फीचर्स इंटरनेट में पाए जाते हैं? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। देखिए डायनेमिक सिस्टम है हमारे पास, तो विद इन सेकंड्स में आईपी एड्रेसेस चेंज हो जा, हो जाते हैं, सारा सिस्टम जो है चेंज हो जाता है। ऑप्शन बी कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, इसमें हमारे पास छोटे नेटवर्क्स है, फिर बड़े नेटवर्क्स है, फिर कंटिनेंट इसको कनेक्ट करता है, थ्रू आउट ग्लोब कनेक्टिविटी देता है, तो बहुत कॉम्प्लेक्स सिस्टम है ये। डिसेंट्रलाइज्ड यानी इसका एक खास जगह पे कोई सेंट्रलाइज्ड हब नहीं है जिस पे ये डिपेंडेंट है, तो इससे ये डिसेंट्रलाइज्ड है, अलग अलग इसकी कनेक्टिविटीज़ है। हम एक, एक, एक नेटवर्क को दूसरे नेटवर्क के साथ कनेक्ट करते हैं, लेकिन एक नेटवर्क दूसरे नेटवर्क पर डिपेंडेंट नहीं होता है, इसलिए ये डिसेंट्रलाइज्ड सिस्टम है। ये हमारे पास option D is all of the above is the correct answer for this question. ठीक है, चलिए आज प्रोटोकॉल्स की बात भी बहुत हुई क्योंकि ये पूछे जाते हैं। Which protocol is used to error message, used to send error message, यहाँ पे सेंड में लिखना भूल गया, is used to send error message, वो कौन सा प्रोटोकॉल है जो एरर मैसेज को सेंड करता है? अगर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से कोई मैसेज भेजता हूँ दूसरी जगह पे, तो उसमें कोई एरर आता है, या वहाँ पे जो डेस्टिनेशन पे मुझे भेजना है वो डेस्टिनेशन अवेलेबल नहीं है, या रॉन्ग डेस्टिनेशन पे टेक्स्ट चला गया, तो उसके लिए हमारे पास एक प्रोटोकॉल रहता है जो मुझे ये मैसेज देता है कि जनाब आपने जो मैसेज भेजी है वहाँ पर वो डेस्टिनेशन है ही नहीं, जिस शख्स को आप भेजना चाहते हैं वो शख्स अवेलेबल ही नहीं है, या आपने रॉन्ग एड्रेस पे भेज दिया, वहाँ पे वो एड्रेस एग्जिस्ट ही नहीं करता है। उसके लिए हमारे पास एक एरर मैसेज आता है, उस एरर मैसेज को हैंडल कौन सा प्रोटोकॉल करता है? Option A is TCP, option B is IP, option C is ICMP, option D is SMTP. कौन सा है वो प्रोटोकॉल जो आपके एरर मैसेजेस को हैंडल करता है? Option A is TCP, option B is IP, option C is ICMP, option D is SMTP. Destination exist नहीं करता है, रॉन्ग एड्रेस है, ये सभी चीज़ें, या मैसेज में कोई गड़बड़ है, ये मैसेजेस आपको, ये इसका इन्फॉर्मेशन आपको एक प्रोटोकॉल देता है, वो आपको बताता है जनाब आपको इसको करेक्ट करने की ज़रूरत है, तो वो मैसेज आपको कौन सा प्रोटोकॉल देता है, एरर मैसेज कौन सा प्रोटोकॉल आपको देता है इसमें से, तो वो प्रोटोकॉल है हमारे पास। आपने अगर सेलेक्ट किया होगा तो वेल एंड गुड, मैं बहुत खुश हो जाऊंगा। अगर नहीं पता तो याद रखें, या ये हमारे पास एक प्रोटोकॉल है इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल। ठीक है, तो इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल जो है आईसीएमपी, ये हमारे पास एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो एरर मैसेज देता है। अगर हमारा जो मैसेज है रॉन्ग प्लेस पे चला गया, रॉन्ग डेस्टिनेशन पे चला गया, उसके लिए एक एरर मैसेज दिया जाता है, उसे हमें कहते हैं, उस प्रोटोकॉल को हम क्या कहते हैं, ICMP, internet control messaging protocol. तो ये हमारे पास एक ऐसा प्रोटोकॉल है जो एरर मैसेज देता है। आज का सेशन यहीं पे ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट सेशन में हम आपके लिए जो है Web technology के लिए रिलेटेड, जहाँ पे हम हमारे वर्ल्ड वाइड वेब जो हमारे सिलेबस में है उसके बारे में बात करेंगे और ईमेल के बारे में कुछ चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए आज का एमसीक्यू सेशन हो, मुझे लगता है अगर आप लोगों, मुझे लगता है आज का बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप लोगों को भी लगता है आज का एमसीक्यू सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन, मेंशन करिएगा, लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए यहाँ पे ही आप लोगों से इजाज़त लेते हैं, अपना ख्याल रखें, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें। Take care, bye.